तो हेलो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कलर ग्रेडिंग के बारे में। आज हम सीखने वाले किस तरह से आप अपने नॉर्मल फ़ोटो को ड्रीमी ग्लो इफेक्ट दे सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर देखिए ये नॉर्मल फ़ोटो है, इसको हम इस तरह से इफेक्ट देने वाले हैं ड्रीमी ग्लो इफेक्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का इफेक्ट आप अपने फ़ोटो में दे सकते हैं। इससे देखिए यहाँ पर चेहरे पे एक एच डी ग्लो इफेक्ट आ चुका है, चेहरा जो है काफ़ी ग्लो लग रहा है। तो आप भी अपने फ़ोटो में इस तरह का ड्रीमी ग्लो इफेक्ट दे सकते हैं। तो चलिए मैं इस इफेक्ट को हटा देता हूँ। मैं यहाँ पर आपको बना के दिखाऊंगा कि इस तरह से आप ड्रीमी ग्लो इफेक्ट दे सकते हैं आपके फ़ोटो में। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि इसमें काफ़ी सारी सेटिंग करनी पड़ती है। तो यहाँ पर देखिए नीचे काफ़ी सारे ऑप्शन है। सबसे पहले हमें जाना है लाइटिंग वाले ऑप्शन में, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए कॉन्ट्रास्ट को माइनस टेन कर देना है, ओके। उसके बाद हाईलाइट को माइनस ट्वेंटी फोर कर देना है। फिर यहाँ पर वाइट को माइनस एटी वन कर देना है, ठीक है। और ब्लैक को माइनस थर्टी फाइव कर देना है, ओके। अब लाइटिंग वाला काम हो चुका है। अब हमें जाना है इफेक्ट वाले ऑप्शन में। इफेक्ट वाले ऑप्शन में जाने के बाद सबसे पहले टेक्सचर को हमें करना है माइनस टेन परसेंट, ओके। फिर यहाँ पर क्लैरिटी, क्लैरिटी को माइनस नाइन्टी परसेंट कर देना है। नाइन्टी या नाइन्टी थ्री कर सकते हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा थोड़ा इफेक्ट हमारे फोटो में आते जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए डी एच को हमें क्या करना है, सिर्फ एक परसेंट बढ़ाना है, ठीक है। और विनेट को माइनस पाँच परसेंट कर देना है, ठीक है। नीचे आना है, नीचे यहाँ पर देखिए राउंडनेस है ना, राउंडनेस, राउंडनेस को आपको करना है प्लस अठारह परसेंट, ओके। फिर यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर देखिए ग्रेनी है ना, ग्रेनी, ग्रेनी को आपको करना है प्लस ग्यारह परसेंट, ओके। फिर यहाँ पर साइज को ट्वेंटी फाइव कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए इफेक्ट वाला काम हो चुका है। अभी जाना है डिटेल वाले ऑप्शन में। डिटेल वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर देखिए शार्पनेस को करना है प्लस ट्वेंटी परसेंट, ओके। अब मास्किंग वाले ऑप्शन पे जाना है, मास्किंग को करना है प्लस चार परसेंट और नॉइज़ रिडक्शन को करना है प्लस थर्टी परसेंट।
कलर नॉइज रिडक्शन को करना है फिफ्टी परसेंट। ओके, इतना होने के बाद यहाँ पर देखिए हमारा डिटेल वाला भी काम हो चुका है। अब यहाँ पर जाना है हमें कलर वाले ऑप्शन में। कलर वाले ऑप्शन में यहाँ पर देखिए वाइट बैलेंस लिखा है ना, यहाँ पर हमें क्या करना है, टेम को प्लस पंद्रह परसेंट कर देना है और वेब्रेस को माइनस फाइव परसेंट कर देना है। ओके, सेचुरेशन को प्लस बारह परसेंट कर देना है। ओके, इतना होने के बाद अब हमें जाना है मिक्स वाले ऑप्शन में। मिक्स वाले ऑप्शन में सबसे पहले यहाँ पर रेड कलर, रेड कलर को हमें क्या करना है, ह्यू को माइनस फाइव परसेंट कर देना है। ओके, और सेचुरेशन को माइनस फाइव परसेंट कर देना है। लुमिनस को प्लस पंद्रह परसेंट कर देना है। अब जाना है ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर में ह्यू को प्लस फाइव परसेंट कर देना है। सेचुरेशन को माइनस ट्वेंटी सेवन कर देना है और लुमिनस को प्लस फिफ्टी परसेंट कर देना है। ओके, अब दोस्तों जाना है हमें येलो कलर, ह्यू को फिफ्टी परसेंट कर देना है। जाना है नेक्स्ट कलर, नेक्स्ट कलर यानी ग्रीन कलर में जाना है। ग्रीन कलर में आपको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पर जितने भी कलर है लास्ट वाले, इसको क्या करना है, सबको सेचुरेशन को माइनस हंड्रेड परसेंट करना है। नेक्स्ट कलर जाना है, सेचुरेशन को माइनस हंड्रेड परसेंट करना है। नेक्स्ट कलर जाना है, सेचुरेशन को माइनस हंड्रेड परसेंट करना है। नेक्स्ट कलर जाना है, सेचुरेशन को माइनस हंड्रेड परसेंट करना है। नेक्स्ट कलर जाना है, माइनस हंड्रेड परसेंट कर देना है। इतना होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ग्लेडिंग वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर शैडो, यहाँ पर फिफ्टी परसेंट है, यहाँ पर फिफ्टी फाइव परसेंट कर देना है। ओके, कुछ इस तरह से। इतना होने के बाद यहाँ पर हमें जाना है लाइटिंग वाले ऑप्शन में।
कॉप्स में जाना है और यहाँ पर सबसे लास्ट वाला जो कलर है इसको यहाँ से थोड़ा सा ऊपर लेके जाना है। तो ये इससे क्या होगा, हमारे चेहरे पे एक वाइट टोन इफेक्ट आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे मैं इसको नीचे करता हूँ, जैसे मैं इसको नीचे करता हूँ देखिए पीला कलर हो रहा है, और इसको जैसे मैं ऊपर करता हूँ हमारा जो चेहरा है उसमें एक वाइट टोन इफेक्ट आता है कुछ इस तरह से। तो इसको आपके फ़ोटो के हिसाब से कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ोटो है वो पूरी तरह से एडिट हो चुका है और काफ़ी बढ़िया लग रहा है। यहाँ पर देखिए पहले कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा था, अभी कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने फ़ोटो में ड्रीमी ग्लो इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हैं और काफ़ी बढ़िया फ़ोटो बना सकते हैं इस तरह का। दोस्तों यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों सब्सक्राइब करने से हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे।